नमस्कार साथियों, मैं संदीप पार्थसारथी, स्वागत है आपका अपने YouTube channel parthsarthi education point पर daily current affairs की क्लास में। दोस्तों, आज हम अपनी करंट अफेयर की क्लास में 25 मार्च से रिलेटेड करंट अफेयर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पर डिस्कस करेंगे। आइए सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है कि यूनेस्को की रिपोर्ट के अनुसार कितने प्रतिशत आबादी के पास सुरक्षा सुरक्षित पेयजल नहीं है। तो साथियों, आज कल यूनेस्को की रिपोर्ट के अनुसार लगभग दो से तीन अरब, दो से तीन अरब के जो लोग हैं वो प्रतिवर्ष कम से कम एक महीने का पानी का कमी अनुभव करते हैं, अर्थात साल भर में उन्हें एक महीने पानी कम मिल पाता है, ऐसा यूनेस्को की रिपोर्ट कहती है। तो इस प्रकार से जो 26% आबादी है उनके पास सुरक्षित पेयजल नहीं है। और वैश्विक जल संकट को नियंत्रण से बाहर होने के लिए, रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय तंत्र स्थापित करने की तत्काल आवश्यकता है, जिससे कि यह जो संकट है वह आगे चलकर कम हो जाए, क्योंकि प्रतिवर्ष जो 2 से 3 अरब लोग हैं वह एक महीने पानी की कमी का अनुभव कम करते हैं। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको बता दें कि जो क्षय रोग होता है वह माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक जीवाणु के कारण होता है। किस जीवाणु के कारण? माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस जीवाणु के कारण होता है। जो सामान्यतः बैक्टीरिया होते हैं वे फेफड़ों पर हमला करते हैं, लेकिन जो टीबी का, ट्यूबरक्लोसिस का जो बैक्टीरिया होता है वह शरीर के किसी भी हिस्से, हिस्से पर हमला कर सकता है, जैसे कि आपकी किडनी हो गई, रीढ़ की हड्डी हो गई या मस्तिष्क हो गया, तो किसी भी अंग पर वह हमला कर सकता है। जो टीबी का बैक्टीरिया होता है वह हवा के जरिए एक इंसान से दूसरे इंसान के बीच में ट्रांसफ़र हो जाता है, फैलने में फैल सकता है। तो प्रत्येक वर्ष क्षय रोग के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए जो यह दिवस मनाया जाता है वह 24 मार्च को मनाया जाता है। तो विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? 24 मार्च को। इस वर्ष जो टीबी रोग दिवस की जो थीम थी वह थी कि हाँ हम टीबी को समाप्त कर सकते हैं। इस वर्ष जो थीम थी 2023 में वो क्या थी? हाँ हम टीबी को समाप्त कर सकते हैं, और यह 24 मार्च को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। आइए साथियों कुछ जान लेते हैं कि स्वास्थ्य संबंधित जो दिवस हैं प्रमुख वे कौन-कौन से हैं पूरे सत्र भर में। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया जाता है।
21 मार्च को विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस मनाया जाता है। 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाया जाता है, जैसा कि मैंने आपको अभी इसके विस्तार से व्याख्या बताई। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। इसके साथ साथ 17 अप्रैल को विश्व होमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस, 28 जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस, 14 नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस और 1 दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। तो इस प्रकार जो महत्वपूर्ण स्वास्थ्य से संबंधित प्रमुख दिवस थे उनको मैंने आपको नोट डाउन करा दिया है। आप इसको नोट डाउन कर लें और याद कर लें, यह आपके परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। आइए देखते हैं आज का अगला प्रश्न, वन वर्ल्ड टीबी समिट का आयोजन कहाँ किया गया है? तो जो वन वर्ल्ड टीबी समिट है वह ट्यूबरक्लोसिस अर्थात क्षय रोग के जो मरीज हैं उनको चिन्हित करने के लिए यह आयोजित किया जा रहा है और यह आयोजन आपका वाराणसी में किया गया है। यहाँ पर आप चित्र में देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वाराणसी में इसका आयोजन किया गया, संबोधन किया गया। ऐसी इसकी व्याख्या देख लेते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 मार्च को वाराणसी में, कहाँ पर? वाराणसी में रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में वन वर्ल्ड टीबी समिति को संबोधित किया है और विश्व क्षय रोग को चिन्हित करने के लिए स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय और जो आपका स्टाफ टीबी पार्टनरशिप है, दो विभाग के द्वारा, एक आपका देसी है और एक आपका विदेश से, स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार और स्टाफ टीबी पार्टनरशिप शिखर सम्मेलन का आयोजन कर रहा है। यह टीबी से संबंधित है। आइए जानते हैं कि स्टॉप टीबी पार्टनरशिप क्या है। जो स्टॉप टीबी पार्टनरशिप है इसकी स्थापना 2001 में हुई थी। यह संयुक्त राष्ट्र के द्वारा होस्ट किया गया संगठन है जो कि टीबी से प्रभावित लोगों, समुदायों और देशों की आवाज़ों को बुलंद करता है। प्रत्येक देश में जा जाकर यह उनके साथ हो रही समस्याओं को साझा करता है और उनकी जो समस्याएं हैं उनको खत्म करके उन्हें टीबी मुक्त देश बनाने में सहयोग करता है। जो इसका उद्देश्य है वो सार्वजनिक स्वास्थ्य समस्याओं के रूप में तपेदिक तपेदिक को खत्म करना है। इसका जो सचिवालय है वह जिनेवा में स्थित है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न जो हाल ही में चर्चा का विषय रहा है कि सूरत की जो अदालत है उन्होंने मानहानि मामले में राहुल गांधी को कितने साल की सजा सुनाई है। तो इसके उत्तर आपको सभी को पता होंगे कि जो सूरत अदालत है उन्होंने राहुल गांधी को दो साल के लिए सजा सुना दी है। कितने साल के लिए? दो साल के लिए सजा सुनाई है। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने 2019 के लोकसभा चुनाव में रैली के दौरान कहा था कि सभी चोरों का सरनेम मोदी क्यों होता है। तो इस मामले पर विधायक जो पूर्णेश मोदी हैं, उन्होंने सूरत की अदालत में राहुल गांधी के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दायर कर दिया था। तो सूरत की जो अदालत है उन्होंने मानहानि मामले में राहुल गांधी को दो साल के लिए सजा, जेल की सजा सुनाई है, जो कि आईपीसी आईपीसी चार सौ निन्यानवे, कितना? चार सौ निन्यानवे और पाँच सौ के तहत यह सजा सुनाई है। आइए देखते हैं कि आईपीसी चार सौ निन्यानवे और आईपीसी 500 धारा क्या होती है। तो जो आईपीसी की चार सौ निन्यानवे की धारा है उसमें बताया गया है कि कोई भी व्यक्ति अगर किसी दूसरे के बारे में कोई ऐसा लांछन लगाता है जिससे दूसरे व्यक्ति की ख्याति की अपहानि हो तो वह मानहानि कहलाता है। हालांकि इसके कई अपवाद भी हैं, जैसे कि आरोप सही है तो मानहानि नहीं कहलाएगा, यदि आरोप गलत है तो वह मानहानि का केस हो जाएगा। तो इस प्रकार जो विधायक पूर्णेश मोदी थे उन्होंने जो याचिका दर्ज की थी उसमें राहुल गांधी को मानहानि की धारा लगी है चार सौ निन्यानवे। और जो आपकी चार सौ निन्यानवे के बाद पाँच सौ धारा है, यह किसी अन्य व्यक्ति की मानहानि, जो भी कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति की मानहानि करेगा वह सादा कारावास, जिसकी अवधि कितनी होगी, दो वर्ष होगी, या फिर कोई जुर्माना या फिर दोनों से दंडित किया जाएगा। तो धारा 500 में यह प्रावधान है कि जो भी मानहानि केस में पाया जाएगा उसे दो वर्ष तक की सजा हो सकती है या फिर जुर्माना दिया जा सकता है और या फिर दोनों से दंडित किया जा सकता है। तो जो लोकसभा अध्यक्ष हैं उन्होंने पाया कि इन्हें दो वर्ष की सजा सुनाई गई है, तो लोकसभा अध्यक्ष ने अदालत के फैसले को स्वीकार किया और राहुल गांधी को जो उनकी सांसद की सदस्यता थी उसको समाप्त कर दिया था, जो कि के एल राहुल सॉरी राहुल गांधी कहाँ के थे, वायनाड से सांसद थे। कहाँ से? वायनाड, केरल से यह सांसद थे। उनकी सदस्यता को अब क्या कर दिया गया है, खत्म कर दिया गया है। किस अधिकार के तहत, किस कानून के तहत खत्म कर किया है, आइए उसके बारे में जानते हैं। तो आपको बता दें कि जो जनप्रतिनिधि जनप्रतिनिधि कानून है, जनप्रतिनिधि कानून है उसके अनुसार यदि कोई सांसद या विधायक किसी मामले में दो साल से ज़्यादा या दो साल की सज़ा सुनाई जाती है तो उनकी जो सदस्यता है, चाहे वो सांसद हो या फिर विधानसभा के सदस्य हों, उनकी सदस्यता क्या हो जाती है, रद्द कर दी जाती है। और सज़ा की अवधि पूरी होने के बाद भी छः वर्ष तक चुनाव वो लड़ नहीं सकते हैं, चुनाव लड़ने के लिए वो अयोग्य होंगे। तो इस प्रकार से राहुल गांधी दो साल उनको सज़ा सुनाई गई है और उन्हें जनप्रतिनिधि कानून के तहत आ, उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया गया है और आगामी वो छः साल तक चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न।
गणित के एबेल पुरस्कार, कौन सा पुरस्कार? एबेल पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है? तो आपके विकल्प हैं Luis Caffarelli, Nicola Fusco, Lawrence C Evans, Carlos Koenig. तो आपको बता दें कि जो एबेल पुरस्कार है वह प्रतिवर्ष नॉर्वे के राजा द्वारा एक या एक से अधिक उत्कृष्ट गणितज्ञ को दिया जाता है। यह जो आपका एबेल पुरस्कार है, एबेल पुरस्कार है वह नॉर्वेजियन गणितज्ञ थे नील्स हेनरी एबेल। यहाँ पर आपको देखिए सिक्के में लिखा हुआ मिलेगा, इनके नाम से सिक्का भी चलता है नॉर्वे में। तो जो नॉर्वेजियन गणितज्ञ थे नील्स हेनरी एबेल, इन्हीं के नाम पर एबेल पुरस्कार रखा गया है। यह पहली बार 2003 में दिया गया था और इसका जो पुरस्कार का जो समारोह है वह ओस्लो विश्वविद्यालय नॉर्वे में आयोजित किया जाता है और वहाँ पर नॉर्वेजियन क्रोनर जो वहाँ की मुद्रा है उसमें 7.5 मिलियन नॉर्वेजियन क्रोन, क्रोनर के रूप में उनको पुरस्कार दिया जाता है। तो जो आपका एबेल पुरस्कार 2023 है वह लुइस कैफेरेली को दिया गया है 2023 का पुरस्कार। यह जो है पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के विशेषज्ञ हैं। किसके हैं? यह पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन के विशेषज्ञ हैं और यह अर्जेंटीना अमेरिकी हैं लुइस कैफेरेली, इन्हें 2023 का पुरस्कार दिया गया है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। भारत और किस देश की नेवी के बीच अरब सागर में समुद्री अभ्यास कोंकण, कौन सा अभ्यास? समुद्री अभ्यास कोंकण आयोजित हुआ है। आपके विकल्प हैं यूनाइटेड किंगडम, अमेरिका, जापान या फिर इंडोनेशिया। तो <clears throat> United kingdom और भारत के बीच जो नेवी है अरब सागर में कोंकण अभ्यास आयोजित किया गया था। कब से कब तक? 20 से 22 मार्च के बीच। 20 से 22 मार्च के बीच कोंकण तट पर, इसलिए इसका नाम कोंकण रखा गया है कि यह कोंकण तट पर आयोजित किया गया था। पहली बार जो कोंकण अभ्यास है वो 2004 में शुरुआत हुई थी इसकी। भारत और यूके यूनाइटेड किंगडम के बीच अरब सागर में यह आयोजित किया गया है। आपको आइए कुछ विशेष प्रश्नों से अवगत करा दें कि पद्म अवार्ड जो दो हज़ार तेईस जो है उसके बारे में आइए जान लेते हैं। 2023 में कुल 106 पद्म अवार्ड की घोषणा की गई है, जिसमें से 6 पद्म विभूषण हैं, 9 पद्म भूषण हैं और इक्यानवे आपके पद्मश्री अवार्ड शामिल हैं। 106 पद्म अवार्डों में 6 आपके पद्म विभूषण, 9 पद्म भूषण और इक्यानवे पद्मश्री अवार्ड हैं, जिसमें से 19 महिलाएं पद्म अवार्ड पाई हैं। और जो विदेशी हैं या एनआरआई हैं, पीआईओ, ओसीआई की श्रेणी में हैं, उनमें से दो लोगों को यह अवार्ड दिया गया है। आपको बता दें कि एनआरआई किसे कहते हैं, किसे? एनआरआई। तो इसका जो पूरा नाम है वह है रेसिडेंट इंडियन और सिटीजन जो इंडियन है। तो ये ऐसे नागरिक भारत के जो विदेश में रह रहे हैं, अधिकांशतः भारतीय रोजगार और शिक्षा प्राप्त करने के उद्देश्य से विदेश में जाते हैं और कुछ समय के बाद जो कुछ भारतीय हैं विदेश में अनिश्चित काल के लिए बस जाते हैं या भारत से बाहरी देश में अपना समय ज़्यादा बिताते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? एनआरआई। अर्थात एनआरआई जो है वो भारत के ही नागरिक हैं लेकिन बाहर शिक्षा या रोजगार के लिए जाते हैं। वे देश से देश में जो है कम समय बिताते हैं और बाहर ज़्यादा समय बिताते हैं। ऐसे लोग क्या कहलाते हैं? एनआरआई। और जो अगला है पीआईओ, जो पीआईओ है उसे भारतीय मूल के लोग कहा जाता है। भारतीय मूल का जो व्यक्ति है या पीआईओ जिसे कहते हैं, यह एक विदेशी नागरिक होता है। कौन सा नागरिक होता है? विदेशी, अर्थात बाहर का होता है, सिवाय उन लोगों के जो कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, चीन, ईरान या श्रीलंका में पैदा हुए हैं। इन देशों के अतिरिक्त जो भी अन्य देश हैं वहाँ पर वहाँ के वो नागरिक हैं जिनके पास कभी भारतीय पासपोर्ट था या फिर जिनके माता-पिता, दादा-दादी या महान दादा-दादी या पति-पत्नी भारतीय नागरिक थे। अर्थात कुछ समय पहले उनके जो पूर्व पीढ़ियां हैं वो यहाँ की नागरिक थी लेकिन इस समय नहीं है, तो उन्हें पीआईओ कहा जाता है। उन्हें पीआईओ कार्ड जारी किया जाता है और वह बिना वो वीज़ा पासपोर्ट के यहाँ पर आ सकते हैं। अगला है आपका ओसीआई। जो ओसीआई का फुल फॉर्म होता है वो होता है ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया। यह एक प्रकार का अप्रवासी स्थिति है। किस प्रकार की है? अप्रवासी स्थिति है जो भारतीय मूल के पासपोर्ट वाले विदेशी नागरिकों को भारत में रहने, काम करने और अध्ययन करने की में सक्षम बनाती है। अर्थात जो भारतीय मूल के पासपोर्ट वाले विदेशी नागरिक हैं, मतलब वो भारत के बाहर रहते हैं लेकिन उनके पास भारतीय मूल का पासपोर्ट है, वे भारत में रहने के लिए, यहाँ पर काम करने के लिए या अध्ययन करने के लिए उन्हें ओसीआई जो है सिटीजनशिप दी जाती है। ओसीआई को भारत में प्रवेश करने या यहाँ रहने के लिए किसी भी अन्य स्थान पर या यहाँ पर किसी भी एफआरओ या एफआरआरओ के साथ पंजीकरण करने की आवश्यकता नहीं होती है। यह किसी भी समय यहाँ पर आ सकते हैं और भारत में रह सकते हैं, काम कर सकते हैं या अध्ययन कर सकते हैं। तो ऐसे जो लोग हैं एनआरआई, पीआईओ या ओसीआई, उनकी श्रेणी में भी दो लोगों को यह अवार्ड दिया गया है। सात लोगों को मरणोपरांत यह अवार्ड मिला है और दो जोड़ी को भी पद्म अवार्ड मिला है, दो कपल को भी यह अवार्ड मिला है। जो विभूषण पुरस्कार है उसके बारे में देखते हैं कि बालकृष्ण विट्ठल दास दोषी, इन्हें मरणोपरांत अन्य आर्किटेक्चर, अदर आर्किटेक्चर में पुरस्कार विभूषण मिला है। एस एम कृष्णा, इन्हें पब्लिक अफेयर्स के लिए विभूषण पुरस्कार मिला है। जाकिर हुसैन, कला के क्षेत्र में इन्हें विभूषण का पुरस्कार मिला है। दिलीप महालानाबिस, इन्हें मरणोपरांत मेडिसिन के डिपार्टमेंट में विभूषण पद पुरस्कार मिला है। Srinivas Vardhan science and engineering के विभाग में इन्हें मिला है। मुलायम सिंह यादव, इन्हें मरणोपरांत पब्लिक अफेयर्स के लिए विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो साथियों, इस प्रकार जो आज की कक्षा थी, क्लास थी, वह आपका समाप्त होता है। और यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको सभी वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।